और आज हम पढ़ने वाले एक और डेटा टाइप के बारे में और लगबग आपका सारा जीतवगार का डेटा टाइप होता है पूरा यहाँ पर कांसेट कतम होने वाला है चलिए हम पढ़ते हैं यहाँ पर इस्ट्रिंग डेटा टाइप की बात कर लेते हैं string python में कहते हैं किसको है string चोकि आप string समझ रहे होंगे तो string देखिए यहां फे परिवासा definition लिखी भी है strings are sequence of characters enclosed within single quotes, double quotes and triple quotes ठीक न यहां पर क्या लिखा है string हम उसको कहते हैं यानि कि variable के अंतरगत वो data जो single quote के अंतरगत लिखा हो ठीक न इसमें small bracket भी होता है single quote के अंतरगत लिखा हो या फिर double quote के अंतर लिखा हो string जो होती है उसमें कोई आप change नहीं कर सकते हो तो यह मोटी मोटी बात हो गई इस्ट्रिंग हम किसको गएंगे चली है हमें कोडिंग में बात करता है को कि की बात क्कोडिंग की चला है, एक कोडिंग बात करना ठीक रहता है, तो यहां पर श्ट्रिंग हम एक जाला हि से जोी कैसे बनती य पीज्टशु हर ग tool कर पिकते हो 5, सिंगल ना रखो तो डबल रख सकते हो, डबल ना रखो तो आप टृपल भी रख सकते हो, यह स्तरह से जो श्ट्रिंग हमारी बहनती है, तो हमें आपे स्ट्रिंग नाम का हमने हे वारिएबल बनाया, छुचå, थे उसके अंदर दो वामिए डाटा भी लिखाएंगे, वो भी एक श्ट्रिंग डेटा टाइब ही रखोंगा तो चलिए यहां पर डेटा लिख देते हैं कि टस्टेड इंडियन इस पेमस बेस्ट यूट्व चैनल इंडिया तो यहां पर दोस्ते हमने एक श्ट्रिंग बनाई और श्ट्रिंग के अंतरगत हमने एक श्ट्रिंग ही लिख दी यहां मैंने किया मैंने एक श्ट्रिंग नाम का वरिवल बनाया आप कुछ भी वरिवल बना सकते हो लेकिन मैंने आपको समझाने के लिए यह श्ट्रिंग नाम का वरिवल बना दिया और उसके अंतरगत हमने श् स्ट्रिंग बन गई है तो इसके लिए को क्या करना पड़ेगा आपको यहां पर टाइप जाचना है ना तो मैंने आपको पहले वाले एपिसोड हो बता है इसका कैसे देखते हैंगे हम लगाएंगे प्रिंट लिखेंगे टाइप टाइप लिखने के बाद अब जो वैरियेव कि सरे मंपारusal करने वाले एनवाले यानिकी इस्टिंग में किस तरह के आफ्टे किकी यह सपते हैं पूरे आपके डिटेल में पढ़ेंगे हम यहां पर देखेंगे कि यह ने ाम सले कि शुँत में से हैं हिक् NORock में टर्स का अकशल till and armed horrific HOpe तो, अपको मैं क्या करूँगा उसे मालिजे। कोई एक Allender को मैं कि गूआया क्या साथ माल्येशिच। उसके लिए आपको क्या करना पादए कि गिनना पादएग। कितनी मतलब कितने नंबर पर आता है, तो आपको गढ़ना कैसे स्टार्ट करनी है, count कैसे करना है, 0 से स्टार्ट करना है ना कि 5 से START करना है, यह भीजा है आप अपना याद रखियेगा, तो 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 तो 0 से मैंने स्टाट किया, 0 पर T था, 1 पर R था, 2 पर U था, 3 पर S था, P 4 पर था, E 5 पर था, D 6 पर है, तो ट्रस्टेट में जो D है वो 6 नमबर पर है, हम क्या करेंगे यहां पर, हम लिखेंगे print, ठीक ना, उसके बाद हम का करेंगे, variable का नाम लिखेंगे, उसके बाद जो square bracket में हम लिख देंगे, 6 तो यह देखिएगा, D print कर देगा, तो देखिएगा, D print कर देखिएगा, तो इसने क्या किया, D print कर दी, तो इस तरह से आप कर सकते हो, कोई भी specific value को बाहर print करा सकते हो, कोई भी एक लेटर को, अब सब कुछ कीजिए इसमें से मुझे यहां पर, उल् इंडिया का जो आई है, वो है कितने नंबर पर, 0, 1, एक पर है, तो मैं क्या करूँगा, माइनस अब की एक करूँगा, तो यह उल्टी तरफ से भी print कर देगा, कोई specific लेटर आदिया, आपको string से बाहर पाना हो, तो तो आप है square लगाता हूँ, और आई जो है, वो कितने प पर A है, और 1 नंबर पर आई है, तो माइनस 1 मैं लिखूँगा, माइनस 1 मैंने किया, क्योंकि मैं उल्टा काउंट कर रहा हूँ, इसलिए माइनस लिखा जाएगा, वही मैंने फिर किया, और देखिए जो, जो हमारा A है, यहाँ पर print होचका है, तो इस तरह से आप उल्टा से कुछ पार्ट बाहर चाहिए, ठीक न, तो यहाँ पर मुझे पार्ट इसका कुछ अदी बाहर चाहिए, मान लिजे मुझे यहाँ पर कोई specific चीज बाहर चाहिए, तो मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पर print लिखूँगा, string लिखूँगा, ठीक न, string लिख करके वही bracket अपन पर है, ठीक न, तो इसको index value हम कहते हैं, तो मान लिजी जो पूरी string लिखी, इसमें कहीं सारी index होंगी, index पर कुछ उसकी value, मतलब उसमे data लिखा है, तो जो d था हमारा, वो six number के index पर था d, तो इसी तरह से हम यहाँ पर मान लिजे एक value print कराते हैं, कि zero से six के बीच में जो भी जाए, वो हमारा print कर दो, zero से six index के बीच में, जो भी यहाँ पर string में लिखा हो, वो print हो जाए, तो देख लिजे, zero से six के बीच में ही यहाँ पर चीज़े print हो चुक ही है, यह से आप देख लिजे, trustee, यानि कितना जो यह print हुआ है, यह देख लिजे, जीज़े, zero से six के print करना है, जिसे माल लिजे, इसको मुझे इसे print करना है, कि इसको माल लिजे, तो इसका जो syntax होता है, वो आप देख लिजे, formula, जिसे आप ऐसे भी समझ सकते हो, तो उसका syntax है, वो आप देख लिजे, बाकी आप सब करी लोग है, तो यहाँ पर देखिए, यह मैं bracket लगाता तो यह जो है, इसका syntax है, क्या है इसका, यह इसका syntax है, प्रिंट करने का, ठीक है, तो अब देखिए, मैं यहाँ पर करता हूँ, तो मैं माल लिजे, मुझे कोई value प्रिंट करनी है, तो मैं क्या करूंगा, मुझे start करना है, कि 6 index से start हो, किस से, 6 index से start हो, और यह जो value जो print हो, कहां तक, इस ट्रिंग में print हो, उसकी भी हमें index यहाँ पर देनी पड़ेगी, मैं जाता हूँ, अठारवी index तक जाए, ठीक ना, वो मुझे नहीं पता है, यहाँ पर इस ट्रिंग में इस टारवी index, उसको गिनो के तब खुदी पता चलेगा, अब मैं जो तीसरा है, यहाँ कि दो थो छोड़ो कर किया है, तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, यहाँ पर लास्ट में दो लिख दोंगा, और यह जो फिर क्या होगा, देखे लिजी अप आठीक अभी Kiss object होजाएगा, और यहाँ पर string लिख देता हूँ वरना यहाँ पर print नहीं होगा तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा variable मैं लिखा ही नहीं हूँ तो variable मैंने जैसे ही लिखा और यहाँ पर जो bracket है वो भी मैंने नहीं लगा है तो वो भी लगा देता हूँ और अब मैं इसे print करूँगा आप देखिएगा तो देखिए जैसे ही मैंने आपर प्रिंट किया तो जो 6-18 इंडेक्स पर जो लेटर था उसके बीच में जो दो दो उपर आता था वो चीज वहाँ पर प्रिंट हो चुकी है बाकी वहाँ पर प्रिंट नहीं हुए तो इस तरह से आप इस जो सिंटेक्स है उसका भी यहां पर यूज कर सकते हो अब मालीजे इसी सिंटेक्स का यूज करके मैं इसको उल्टा गंगा बाद हूँगा कई से देखो कई से देखो तो मालीजे मुझे इसको उल्टा प्रिंट करना है तो आपको क्या करना है तो देखिए प्रिंट लिख देना है वाले होते हैं ठीक ना उसके वाद जो लास्ट में आपको step over में करना है वो minus one कर देना है जब देखिए यहां पर आप कुछ लिखोगे नहीं तो जी रो माल लिया जाता है ठीक ना यह बेसिक आप पता रखो कि यहां पर मैंने कुछ नहीं लिखा तो यहां पर जीरो होगा ठीक ना तो लास्ट में step over में मैंने कर दिया minus one तो देखिए यह पूरा ultra print कर देगा तो देख लिए टेस्टेट इंडिया नीजब फेमस यूटूब चैनल इन इंडिया को उसने इसी वाली सिंटेक्स का मैंने यूज किया है बस इसमें जो start और स्टाफ में मैंने उस नहीं लिखा तो उसका जीरो हो जाता है step over में मैंने minus one कर दिया तो यह उल्टी गंगा बाई गई गई तो यह तरीका होता है method होती है इसिंट काриशन काई से कालते हों मियाप को बता रहा हूं इसको अर्तरए मिन से सब्सक्राइब करना है इसका उदे यह झाल यह ऊंट इसलिया शप्रिब्सक्र बेस highest ओर शोनाय में रग दिया है ताकि आपको समझा ए तो चलिए हैं पर लेन इसकी पता कर लेते हैं तो 56 इंडेक्स वाइलू है इसमें एक इस्ट्रिंग में जो मैंने बनाई टेस्टेट इंडिया फेमस यूटूब चैनल इंडिया इसके जो लेंथ है उस 56 करेक्टर इसमें है ठीक ना तो यह लेंथ भी पता चल जाती है आपको बात कर लेते हैं इसको मुझे अगर छोटा लिखना हो जिसे टेस्टेट इंडिया इन इजफेमस यूटूब चैनल इंडिया जो है इसको मुझे चोटा-चोटा कर देना है यानि कि इसमाल लेटर में लिखना है तो इसके लिए भी बस एक सिंपल सा प्रेसन चलाना है तो यह देखिया वह कि रखिया नद आख लेशग कर देना है कि कि न लोव तो यहां प्रिक यहां फी देखिया जैसे मुझे स्ट्रिंडर् लो यह इस तरह एक आहाई है इस तरह हैं माल लेटर में बन जाएगा जो हमारा स्ट्रिंग होगा देखेगा देख लीजिए आपके सामने ट्रस्टेट इंडियन इजए फेमेस व्टू चैनल इन इंडिया जो है बड़े-बड़े लेटर में लिख चुका है तो इस तरह से आप आप अपरेशन कर सकते हो और भी कर सकते हो जैसे मैं लीजे मुझे या पर ट्रस्टेट इंडियन जो है इंडियन की जगह पर नहीं इज की जगए पर आर कर देना है तो आपको क्या करना है, print और simple सा आपको string लिख देना है, उसके बाद simple सा लिख देना है replace, और आपको किस से क्या replace करना है वो चीज़ आपके लिख देनी है, तो मैं यहाँ पे is लिखूंगा, और इज को replace करोंगा r से, तो r यहाँ पे लिख देता हूँ, r मैंने लिखती को आ tester में आ檬े जाने को स्ट है करना तो मैंने पेले ईज को स्ट्रिम मनाया करके से मधा लगा करके सुन्हाइड लगो डॉबल लगो निक्री निव दो तो तो देखिघ बमी देगा तो इस तरह से देख लिए इस इशने जो है एजी की जगाए अब आर कर दिया ट्रश्टेट इंडियन आरे फेमस यूटूर चैनल ऑदल्जीजूर इसने रिप्लेज कर दिया इस तरह स to說 अब माल लिजी इसमें मुझे कर आपर काॉंट करना है कि अच में जो फेमस यूटुब चैनल में जो फेमस वर्ड है वो कितनी बार रिपीट की वा है उसको मुझे काउंट यहाँ पर करना है सेंपल सा कुछ नहीं करना है बज़े काफरेशन जला देना है इस्ट्रिंग डाट काउंट और यहां पर को लेख देना है जो भी आपको काउंट करना है जा 여전 Incorporate कितनी वारें तर सेंग रहें वीडियो अब एक बीस कीमत कीजिए सारी पार्ट इंप तो आपर देख लिए स्ट्रिंग डाट काउंट जैसे ही मैंने आप आप रेसंग चलाया तो आप्टो में इसने बता दिया काउंट करके कि जो पेमस वर्ड है वो जो इस पिंग थी उसमें जो पेमस वर्ड है वो एक ही बार कोशिस करेंगे कि कोई स्पेसिफिक जो वैलिू हा वो कितने नंबर पर आदो इसका देगे कैसे पता करेंगे मान लीजिये मुझे यहां पर पता करना है तो यहां पर कैसे पता करना है स्टिंग लागा देना है और एक जो यह पनस में जो एक है फॉकित तो आपको देखिए बता देगा कई से बताएगा देखिए इस ट्रिंग में वह बीसमें नंबर की इंडेक्स पर आता है में इस्पलिट भी सकते हैं तो चलिए हैं आपर देखते हैं यह क्या चीज होती है ठीक होत के करेंगे च्रीज्व आपको एक आप कर देना है इस ट्रिंग के स्टरिंग डाट स्पिलीट आप कोई यहां पर कहां से तोड़ना भू मुझे माल लीजी यहाँ पर टेस्टेट इंडियन इजए फेमस यूटूब चैनल इन इंडिया में जहाँ जहाँ पर आई है उसको तोड़ देना है तो कैसे तोड़ो गए तो यहाँ पर देखिए आई जो है मैंने वो इस्ट्रिंग के अंतरगर रखी है स्ट्रिंग आपको कैसे बनानी है स्ञे को डबल ओ रिफल कोड ब शाल एक्या हमारी तो देखिए आई से यहाँ पर टूट जाएगा तो आप देख लीजे जो जो यह जो है वो आई आई से तूट चुका है देख लिएजे तूट गया है पूरा split हो गया है cut हो गया है slice हो गया है तो इस तरह से यह जो सारे function है मैंने आपको एक string की पूरा operation कैसे किया जाता है बताया next data type हम देख लेते हैं वो है tuples tuples क्या होते है tuples is an ordered collection of elements enclosed within small bracket tuples जो होते हैं वो immutable होते हैं immutable मतलब क्या होता है इसमें आप कोई change नहीं कर सकते हैं जिस तरह से आपने string में change किये यह immutable होते हैं और इनका जो type होता है वो इस तरह के bracket के अंदर का tuple जो है है अपर इसे ही तो tuple हमने एक variable बना है tuple और इसके अंतर कर दो data लिखेंगे वो data कैसा लिखेंगे tuple वाला तक ही tuple लगे तो हम लिखेंगे आप इस इसके अंतर कर देखिए order elements रखते हो यानि कुछ भी रख सकते हो ठीक है तो इसमें एक हम कर दो तो सबको मैंने ले लिया ठीक है अब इसका अब जरा टाइप चेक करते हैं कि युपल बना भी है अपर इसे ही तो आपको print वाइस स्टेट में जोच करने ही जो कर रहे है तो टाइप टाइप किस का जनना है किस वेरियाबल का जनना है tuple ठीक है ना तो अभी देखी लिखके आ जाएगा तो यह जो है class जो इसने बताई है वो ट्यूपल बताई है वागए में एक ट्यूपल ही है क्योंकि उसको जो है जैसे यह पर देख लिखे 20 यह जीव इंडेक्स का आए है त्रू जो है वह एंडेक्स पर है सरद ड़ फोन इंडेक्स पर है तो आप मुझे कौं सिटी वाईल्यू प्रिंट करनी है तो को सिंप्र चारेंट कर लिए तो चलिए मैं टुप हरेंपू को प्रिंट कर ले तो त्व रू जों है कितने इंडेक्ज सब्दों रहा जीरो से स्टार्ट होते है यह जाद रखना पाइफन एक पीछीक प्रू जयonton पर दाना ऐा बस अर्ट-ीयंट-तौ दाना मार से नेक्ट कच्छिन लगा देना है तो माइनस बन माइन लगा देता हूं माइनस बन जाई से मैं नहीं पर लगाया तो इसने सरद कर दिया तो यह अच्छा एक चीजज याद रखना कि जब उल्टे तरफ से आप गिनोगे तो आपनी यही चीज इस्ट्रिंग में भी देखी होती होती हो और यहां पर बात कर लेते हैं, वही देखिए, आप रेसें दोनों है, तो फटा फटा भी हम देख लेते हैं, जो पिश्ट्रिंग में लगा कर आए है, कि माल लीजिए, इसमें मुझे कोई 20 से कुछ किसको निकालना है, तो सिंपल सा लगाओ, जैसे माल लीजिए, जिसे माल नहीं होगा, यह गलत हो जाएगा, यही मैंने यहां पर टूपल ना लिखा, तो उसको लिख देते हैं भाईले, और यहां पर, आप देखिए, कि प्रिंट हो जाएगा, तो यहां पर जो है, इसने 0 और 2 के बीच में जो था, वो प्रिंट कर दिया 20 और 2 को, यह 0 को भी ले लेता है, ठीक है, और यहां पर 2 को नहीं लिखा है, क्यों वो लास्ट है, नेस्ट की बात करते हैं कि इसको माल लीजिए, आई से प्रिंट करना है, तो इसको थोड़ा हम टूपल को थोड़ा लंबा हो का खीच लेते हैं, नेस्ट हम टूपल बना लेते हैं इसको थोड़ा तूपी बन नाम से हमने एक Next टूपल बनाया जिसको थोड़ा हम लंबा रखेंगे जान भूचके कि तकी सारी कुछ चीज़ें इसमें हो जाएं तो इसको आई से हम रख देते हैं तो इसको मैं इसे और इसमें थोड़ी जाजा चीज़ें मैं रख देता हूं तक कि इसमें एक यह पिरिंट किया तो टूपल जो जो है ऊप्रिंट होगा हो गया है 25 टू आठ सो बस्क्राइब आर्ट सो सरद अब इसमें मुझे यहाँ पर जो है वईए वाला स्टेक्मेंट यूच करना है स्टाट इस टाप और बाला तो प्रिंट प्रिंट करता हूं यहां पर टूपल लिख देता हूं, उसके बाद Y breaker लगा देता हूं, अम मुझे यहां पर इसको प्रिंट करना है, अब मुझे किस किस इंडेक्स के बीच में प्रिंट करना है? सबसे बहुत आपका नोसों पटा करना है किस किस इंडेक्स के बीच में है, तो मुझे चाहिए Prot tellement से भी नई फौर्थ इंडेक्स के बीच में चाहिए जीरो से फौर्थ इंडेक्स के बीच में आप्रेशन चलेगा है यानि कि जीरो से स्टार्टिंग होगी फौर्थ पे स्टाफ होगा और उसके बीच में जो हमें चलाना है एक एक छोड़कर चलाना है यानि कि ओड़ोट नप इं दूब्वाइक कर देता हो इतने परिंट कर दिया पूंटी ब्रूत तुरिंट इस तरहां से जो यह यह प्रेंट करता है इसको नई है इसको करके कि देखिएगा इस इसको नहीं पर इस ट्रिंटेक्स इस तरह से इसको करके देखेगा आप इसे नहीं समझागे जब तक आप खुछ सेने ट्राइट करो गया तो नेश्ट की बात कर लेते हैं यहाँ पर लेंथ हमाल लीजिए मुझे किसी टूपल की पता करनी है तो लेंथ वही लगेगा चीज ठीक ना जैसे मैंने स्टिंग में क और इसमें थोड़ा हम एक बार अगेन अगर देते हैं दोवारा बना देते हैं आज चल देए तो पी बन टू और इसमें वाईलिव पूट कर देते हैं और उसको रिवर्स में चला करके देखने ना स्टाप स्टार्ट वाले को माइनस बन बस आकरी में लगा देना और जो दो रेजियों से रूख कि उसमें कुछ मत रखना जो जिस तरह से मैंने आपको स्ट्रिंग में बताया था आप करके देख लिजेगा ठीक और इसको हम प्र कर देताऊं सबसे वहले तो प्रिंट लेंट और काउण सा वरियेबल है तो योफी बन अई टो लेंद निकल आई कि वेटिवीवीद दिवांक के अंतर का जो जो एलिमेंट है वो फोर एलिमेंट है और इसी तरह से क्या करना जो आपको लेंट अब अच्छा इसमें चीज और द्यान देना कि मिनिममुम्म भी आप पता कर सकते हो तुपल में। जीसरे, यहाँ पर मैं, यह चॉपल यहाँ पर पता करूँगा तो मिनिममूम, मैं पर में लगा देता हूँ, तो एक टुपल बनाता हूँ जीसरे, जो इंटीजर हो वाही इस रखे गए हूँ तो मैं आप एक Tup2 नाम से एक टूफल बनाता हूँ जिसमें मैं सिर्फ रखूँगा जिससे मैं मैंक्जमा मिनिमूम पता हो बाए तो अब यहाँ पर देखिएगा प्रिंट मैं कर देता हूँ Tup2 नाम के अब इसमें आपको मिनिमूम मैंक्जमा भी पता कर लोगे Tup2 को मैं आपर प्रिंट कर देता हूँ जैकि प्रिंट किया मैंने 2550 आ चुका अब मुझे पता करना है कि Tup2 जो है Tup2 इसमें मिनिमूम वैलू किया है तो मैं प्रिंट मिनिमूम का मिन लिखेंगे म आपको लिखना है और जो टूपल है जो वैरियेबल है उसका नाम और ब्रिंट तो देखिए पंदा इसमें सबसे चोटा है मिनिमूम है अब यही आप मैटिम्ट में अप्रेशन भी लगा सकते हो तो पता करने की वह आपा कॉंट भी देख लेते हैं बंग कांट में कैसे किया जाएगा जीसे मालिचे मुझे कांट करना है लिजे अनुजिटु मैं कॉपड़ अल्टु मुझे पता करना है कि जो सभाना 근데 को आधा मैं य​ मैं वह द्टू कि कर देता हूं 25 कितनी बार, टूपल two में था, तो एक यी बार था, आप देख लीजिए, आपके सामने ये बताएगा कि 25 कितनी बार था, तो 25, तो उसमें देखिया बता दिया कि टूपल 2 में 25 एक बार आया है और सही में एक ही बार आया है dot count वह आपको वह number लिख देना है जो आपको integer चाहिए हो पता करनी हो जिसको count करना जिसको गिनना हो अब यहां पर हम index पता करेंगे देकि index लिए आप्पर पता कर सकते हो करने हमें चाहिए 15 की इंडेक्स वैल्यू कितनी है तो 15 लिख दो और रन करा दो तो बता दिया जने कि दूसरे इंडेक्स पर है सही में दूसरे पर है ध्यान दीजे 25 जो है वो जीरो पर है 100 दो एक पर है 15 दो पर है ठीक नाई से गिनो जीरो से जब उल्टे चलेंगे तब हम एक से गिनेंगे नेस्ट की बात करते हैं कि हमें आपे इसको माली जे कई गुणा हमें मल्टिप्लाई कर देना है कि ट्यूपी यूर्टेश वार यह जितनी है वार तो इसमें बसे अपर चलाना इसको मुल्टिप्ल केस्ट करने के लिए तो आपको क्या करना है ट्यूपी टू टू तो ट्यूपी टू यह दगी वर्य बने मने बनाया अब इसको कितनी वार आपको गुना करना है वो लग दीजिए माल तो देख लिजिए पांच बार आपरेशन चल गया है अभी यहीं परमाल लिजिए आपने दो एक ट्रूपल बनाया प्यूपी वन बनाया और जिसमें आपने वाइलू रखी पांच तस पंदा वीज पांच दस 15 20 नेस्ट हमने एक ट्रूपल बनाया ट्रूपल टूपल आउंगा ठीक ना क्योंकि ट्रूपल टू बन चुका है और इसमें मैंने वैल्यू रखोंगा आप इसमें 10 20 30 10 20 30 ठीक ना इस तरह से देखिए मैंने वैल्यू रख दिये अब मैं प्रिंट कर आप मैं दोनों को ट्रूपल वन ट्रूपल ट्री को कैसे जोड़ूँगा ल P1 यनि की ट्रूपल ट्री ली तो ड्री जो ट्री में जो वैल्यू थी वाल्यू थी यो प्रिंट लोंह जोड़ गए इस तरह है कंएं तरह की अपर सन किया सकते हैं यह आपको ट्रूपल बताया तीसरा चीज यहां पर लेते हैं लिस्ट, लिस्ट, लिस्ट को समझे ध्यान से, लिस्ट जिने ordered collection of elements is closed within square bracket, ध्यान दीजेगा, टूपल में small bracket था, इसमें square bracket है, और लिस्ट जो होती है, वो mutable होती है, यानि कि इसमें लिस्ट में change किया सकते हैं, चलिए एक लिस्ट बनाते है क्योंकि coding चल लही है, तो coding में ही बात करना ठीक रहता है, तो list एक बनाते हैं, list, तो मैं नाम ही लिख देता हूं, variable का list का confusion रहे, तो इसमें list में जलिए value रख देता हूं, इसमें देकि true और string भी आप बना सकते हैं, जरूरी नहीं, लेकिन मैं यहां पर सिर्व यह integers लोंगा बता कि ठीक रहे, 22, 44, 88, 110, ठीक रहे, तो और भी ले लेते हैं, 200, तो इस तरह से मैंने आपे list में कुछ elements ले लिए, और मैंने इसको square bracket से बंद रखा है, अम मैं आपे साफसे बिले तो इसका type ही बता कर लेता हूं, कि list है भी या, आईसे, तो list, type, तो यह रेकिया, इसने बता दिया, जो इसकी class है, वो list है, तो list में हम कुछ operation करेंगे, उसका भी पूरी तरह से, इसका खोज करेंगे, कि क्या इसे, क्या है, इसमें होता है, तो list में सबसे पहले तो operation हम चलाएंगे, आपे, 0, मतला हम इसकी y चीज है, जो चीज में हम देखते आ रहे है, कि 0 index per currency value, यह हम देखेंगे सबसे पहले तो, और वही है, इस लोग एक जो same mastering में करते आया, जो टुपल में करते आया, और जो अभी list में करेंगे, तो सबसे पहला काम, प्रिंट, और यहां पर मैं लिखूँँगा, list, अब मुझे पता करना है, कि यहां पर, 0 index पर, कौन है, तो लिस्ट, और, minus, 1, तो यह जो bracket हा, वो बड़े bracket लाइने चाहिए, ठीक है, आपने देखा होगा, मैंने उसमें भी किया है, list, और टुपल, sorry, string, और टुपल में, तो देखें, minus 1, यानि कि देखें, उल्टी तरह सो जिकिन ने स्टाट किया, तो 2580-1 index पर आया, ठीक है, list, square bracket, अब कितने के कितने के बीच में चाहिए, माल लिजे मुझे आपे, एक से, आचवी index के बीच में जो भी हो, माल पानी वो निकल लाइबार, तो देख लिजे, प्रिंट हो गया, अब माल लिजे मुझे आपे कोई specific value, कुछी specific चीज पर चाहिए, देखिए कई से, यह मैं समय कर चुका हूँ, वही है, syntax का वही लगेगा, start, ratio, stop, ratio, step over, कितना के बाद चाहिए, तो सबसे बहले तो list, और हम मैं यह आपे लिखूँगा कि कहां से start हो, तो माल ले हो, मैंने start किया है, कि 1 से start हो, first index से start हो, और किस index तक यह operation चलेगा, वो लिख दीजे कि माल लिजे मुझे, फुत index तक यह operation चले, और इसमें जो value print हो, इसके अंतरगत, वो कितने-कितने छोड़के हो, print, तो वो लिख देना है, मुझे माल लिजे यह एक छोड़का print करना है, तो देख लिजे, print हो गया, उतने के यही अंदर, उतनी-उतनी value छोड़के, तो syntax इसका क्या था, syntax यह था, start, मैंने string में बताया हुआ है, syntax वहीं पर लिखा है, start, ratio, stop, ratio, step over, next की बात कर लेते हैं, हमालीजे इसी syntax का मुझे use करके, यही start, stop, step over का use करके, मैं इसको, इस list को उल्टा कर सकता हूँ, देखिए कई से, तो इसमें बस मैंने string में बताया हुआ है, आप उसको भी देखिए, list हमारी multi print हो गई, ठीक है, तो यह list में 4 operation हमने की है, आप यहाँ पर हम यह देखेंगे, कि इसमें मालीजे मुझे कोई change करना है, चुकि list mutable है, तो इसमें हम change कर सकते है, मालीजे मुझे इसमें कोई नया element अंदर डालना है, तो कई से पढ़ेगा, देखो, print, और यहाँ पर list, और यहाँ पर कितने index पर कौन सा number में डालना है, मालीजे मुझे first index पर, first index पर अभी तक क्या था, 44 था, अब मैं यहाँ पर 44 की जगा, 88 जाओता हूँ, 80 नहीं, 100 जाओता हूँ, तो देख लिजे, list first index पर 100 मेंने बराबर कर दिया, और यह इसे 100 महुचा देग है, तो list यहाँ पर first index पर, तो यहाँ पर जो है, कुछ गरवड हो रहा है, इसका syntax, और यहाँ पर देख लेता हूँ, तो list और यहाँ पर square record लगाया, first index पर चाहिए का 100 चाहिए, और इसको आगे बलाता हूँ, प्रिंट करता हूँ, list गो, list, यहाँ पर देख लिजे, जो है, 100 हमारा प्रिंट हो चुगा है, अच्छा आप समय क्यों नहीं हो रहा था, उसके पीछे लिजन यह था, कि जो मैने है न, वो प्रिंट मैने एकी ला हो गया, ठीक है, तो इस तरह से भी आप कोई भी list में change कर सकते हो, किसी भी element में, ठीक है, तो यह चीजात रखना, ध्यान रखना, और यहाँ आपके append, append का operation और पाप का operation चला लेता हूँ, append का मतलब यह है, इसमें कोई नई value अप अप अंदर insert कर सकते हो, जैसे माल लिजे, मैं आपके list.append, और यहाँ पे कोई नई value मैं इसमें अंदर insert कर सकता हूँ, जैसे माल लिजे, 88 मैं आपके लगाना चाहूँ, तो इसको भी लगा सकता हूँ, अब print मैं करूँगा list को, अब मैं इसी तरह से करूँगा ता कि दौरा यह रहा रुस्तने का ना है, तो देख लिजे, लास्ट में 88 append हो चुका है, यानि कि नए element list में जोड़ चुका है, अब यहाँ पर मैं पाप करूँगा, पाप का मतलब पाप हुआ वाला नहीं है, तो list.app, यह POP लगाया, और यहाँ पर मैं यहाँ पर प्रिंट कर दूँगा, पाप का मतलब यह होता है, लास्ट प्रिंट कर दो, लिस्ट को, लिस्ट, अल्ट, एंटर, और लिस्ट.पॉप, तो यहाँ पर इस तरह से, जो है error आ चुका है, तो यहाँ पर यह बता रहा है, कि 200 index, तो यहाँ पर आप यह कर सकते हो, जैसे मालीजे कितनी index पर आशायत का उस से हो, तो हो गया, देख लिजे, कि इसमें यह होता है, पॉप में मालीजे कोई index पर आप दी आपको, मालीजे आपको मैंने यहाँ पर दूसरी index, तो 88 था ड्रक्ने उसकी इंटेक्स जो है पॉफ के अंतर के रखनी है तो इंडेक्स दूसरे नंबर पता त्व ने दूसरा यहां पे पॉफ जो जो इंटेक्स है व्यूजु मैंने लिख्क है और फाइनल एक नि अठा दिया या निकितु इंडेक्स पर 58 था उसने अठा दिया और हमारी लिस्ट प्रिंट हो गई ठीक है ना तो इस तरह से किया जाता है रिवर्स लगाना है रिवर्स तो रियर्स रिवर्स का मतलब यह होता है इसको उल्टा प्रिंट कर देना है तो लिस्ट लिस्ट डार्ट रिवर्स एं सपी obviously अज़ैं को अब फासेश्च को प्रेंट आई हमारे जो लिस्ट होगी वोल्टी हो जाएकी तो लेस्ट आ देख लिजे हमारी जो लिस्ट है वोल्टी होगी, रिवर्स होगी, यह रिवर्स फंक्सन यूज करता है, इस तरह से काम करता है, अब महान लीजे मुझे आप एक कोई पर 5000 इंसर्ट करना है तो वो करतिया प्रिंट कर दो लिष्ट को फिर फिर ग्रोश की अपर रेकर अब देख लिए जैसे ने पांच जार हमारा दूसरी इंडेक्स पर इंसर्ट कर दिया फटा-फट इस तरह से कोई भी लिस्ट में एलिमेंट आप इंसर्ट कर सकते हो प्रिंट, लिस्ट, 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 तो दोगिए इसने जो है, सब एक कमिक आर्टर रूम में लगा दिये, पाई सो, एक सो दस, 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 दो सो, यहने की कुला कवाड़ आप नहीं पहला है, सब एक दम लाइन से लगा दिये, साथ में, तो साथ फंक्शन इसतना से काम कर लिस्ट कहता है, दोट, साथ और दो, समाल ब्रैकेट, तो साथ function काम करता है, अब माल लिएक कोई मैंने एक लिस्ट बनाई, उसमें एक स्टेंड करना है, दूसरी लिस्ट को वह भी आपए अट कर सकतो, तो चलिए दो लिस्ट बना लेते हैं, अधर उसको दोनों को जोडत कुछ elements रख देते हैं इसमें 30 का रख देते हैं 21 42 64 84 105 तो तो यह मैंने दो लिस्ट बनाई अप्या करना है इस लिस्ट को मुझे दोनों को जोड़ना है तो कई से जोड़ेंगे वाई वाला सिंटेक्स यहां का यूज करो लिस्ट वन डाट एस्टेंड लिस्ट टू लेस्ट वन डाट एकस्टेंड लिस्ट टू अब और प्रिंट किसको करना आँ लिस्ट बन को तो दोनों चीज़ें जोड़ जाएंगी देगना कि लिश्ट बन वर्येवल लिखा पाइनली देख लिजिए आपके सामने रिजल्ट सामने है दोनों चीजने जुड़ चुकिए है पसी पच्छार पच्छार एकस पांच कि साइज जीजन जुड़ गई है पंक सरी अपरेटर हमने क्या यूज किया ऑपरेशन हमने क्या लगा अब तपका करोगे सेंपल जाएक उठाओ अफ्रेटर वह यूज कर लो सम लिस्ट तो तो सम सम लिखो अंदर लिस्ट मतलब जो वरीबल वह बनाया वह लिख दो प्रिंट कर दो लिस्ट को सम बस यूज करना है इंट कर सम लिस्ट अभी मैं सारा कुछ अठा देता हूं कि की पहुत जाना है या पर हो चुका है बनाई गरवड कर देगा तो मैंने सारा कुछ अठा दिया दोवारा लिस्ट बना लेता हूं कि पचीज पच्छीज पच्छो पच्छीज अब बात कर लेते हैं सम की अब मालीजी मुझे लिस्ट केंता का सारे कुछ जो भी चीज़े हैं सबको जोड़ना है तो सम लिस्ट अब प्रिंट कर देना है लिस्ट को तो यह जो भाई यह जोड़ देता है लिस्ट के अंतर का जो भी चीज़े होती है उनको सबको जोड़ देता है तो आप यह पता नहीं क्यों नहीं जोड़ना है लेकिन इसमें साथ कुछ प्रवड़ हो चकी हो तो आप ट्राइए किजिएगा अभी मैं लाइफ सूट कर रह दे तो यह किसक 있나 आता है यह जो भी स्ट्रेंग म्में बता के आया हूं यहां पर कुछ को मुझे कऊंट करना है कि कितनी बार यूज़ जो हम लीजिए मुझे मुझे पता करना है कि 25 कितनी बार आया है इसी लिस्ट में तो एक बार आया है, सच में यह कई बार आया है, तो यह count function, हम मुझे माली यह length पता करनी है, यह list की, तो length भी यहाँ पर पता कर सकते हो, length, list की, print, print, list, print, print का R, तो, जो length है, वो list की अभी आजाएगी, print list की जो length है, टार आ गई है, ठीकर, list में कितना element है, चार element है, तो length इन का लाई, और बात कर लेते हैं, कि minimum list में क्या है, minimum minimum, तो उसका भी यूज कर लिए, print, list, यह पर देखिए, minimum value भी पता हो चुकि की, list में minimum value क्या है, simple सा आपको min और list यह function चला देना है, आप सामने देख सकते हो, ठीक, यह operator देख चलाओगे, और operation करोगे, तो आपकी minimum value जो list में होगी, वो भी पता चल जाएगी, इसी तरह से कि list को सारा कुछ element जितने भी है, उसको सम operation चला करके देख लेते हैं, होता है या नहीं होता भी, देखा, तो यहाँ पर मैंने list रखा, और यहाँ पर देख लिए, sum operation चल गया, उस समय global क्या हो रही थी, मैं आपको बता देता हूँ, वो दरसल मैं दो line में कर रहा था, दो line म print, list, dot, clear, और तो smile bracket, और bracket close, तो देख लिए, यह print हो चुका है, तो इसमें none आया है, यह इसलिए आया क्योंकि इसको मैं double line में इसको करना पड़ेगा, ठीक है, तो इसमें list, dot, clear करना पड़ेगा, इसलिए इसने जब यह नन बता है, तो समझ जाओ, कि दो line में काम बनेगा, तो print, list, और देख लिए, bracket हमारा खाली हो चुका है, none कोई answer नहीं होता है, bracket खाली होना चाहिए, ठीक ना, जिसको हम null set कहते हैं, ठीक न, रित खाली, तो यहाँ ते हमने list में जितने आप रेसंट हैं, वो सारे चला है, string cover कर लिए, default cover कर लिया, बचाया dictionary, और set, dictionary किसोंको कह कहते हैं, dictionary is an unordered collection of key values, pairs, enclosed within, इस तरह के जो bracket होते है, इसको इंदी में मजला bracket कहते हैं, तो इस तरह हैं इंग्लिज में मुझे पता नहीं, अलाकि भी देख लोगा, तो dictionary is, जो है, वो म्यूटेवाल होता है, इस में आप चेंज कर सकते हो, इस तरह का bracket लगता है, ठीक न, इस तरह का bracket यूज होते हैं, देखने हैं, यह वाली dictionary नहीं है, जो आप पढ़ते होगे, यह दूसरी तरह की dictionary होती है, तो एक dictionary नाम का variable, और यहाँ पर दो bracket लगा लिए है, इसमें देखे की value होती है, की और value का यहाँ पर होता है, इसे माल लीजे मैंने एक बनाया, apple बनाय होगा है, यानि कि यहाँ पर जो आपको key रखनी है, वह ऐसा रखना है data type, जिसमें change ना हो, यानि की mutable हो, तो यहाँ पर string भी आप रख सकते हो, key में, जैसे मैंने apple रखा है, तो यह यहाँ पर कोई number भी यूज कर सकते हो, कि उसको भी change नहीं कर जा सकता है, वो literal होता है, ज एक और में आपकी ले लेते हैं, और इसमें value हम रख देते हैं, 1000, एक और हम data बना लेते हैं, और एक चीज़ाद रखनी है, इसमें कामा लगा देना है, कामा, ठीक है, चलो दो ही रखते हैं, जाना हो नहीं, ठीक है, अब प्रिंट करते हैं, अब से बहले तो date type चेक कर लेत dictionary है भी या नहीं, dictionary, तो यह variable मैंने रखा, अब प्रिंट किया देख लिए, इस ने बता दिया, अब इस dictionary में तरह तरह के operation करेंगे, जैसे में इसमें माली जो मुझे की निकालनी है, तो की भी यह आप से आप निकाल सकते हो, तो dictionary, तो यहापर dictionary, dot age, और यहापर प्रिंट करनी है, dictionary, और यहापर dictionary रखिए, यह जो की है, हमारी यहापर निकालाती है, ठीक, की निकालाती है, और value भी यहापर आप निकाल सकते हो, तो इसको मैं इसे कर लेता हूँ, तो यहापर इसे मैं कट कर देता हूँ, तो दरखिए सेने क्यी निकाल दें ठीक ने ये के लाइन वाप्रेशन चलेगा धर गएगा नेश्ट की बात करते हैं वाईल्यूऌ यदि आनल ये समय से आपको बाईल्यू निकाल ली है तो बस आपको कुछ नहीं करना है किजिकी जगह आपको वाईल्यूज करना बस और यह अपकी वाल्यू निकल आई ठीक है इस तरह आपकर सकते हो